नमस्कार, स्वागत है आप सभी का JJN News में और मैं हूं आपके साथ वैशाली शर्मा। फरवरी का महीना प्यार का महीना माना जाता है। फरवरी के महीने में ही valentine week आता है, जो कि 7 फरवरी से 14 फरवरी तक मनाया जाता है। valentine week का पहला दिन rose day का होता है, यानी गुलाब वाला दिन। हर गुलाब कुछ कहता है, हर रंग अलग है, हर रंग के मायने अलग है। rose day का नाम सुनते ही लोगों के चेहरों पर मुस्कान आ जाती है। जिससे चाहते हैं, जिसे मानते हैं, उनसे प्यार का इजहार करने के लिए खास तौर पर rose day यानी 7 फरवरी का इंतजार करते हैं। इस दिन लोग अपनी फीलिंग्स व्यक्त करने के लिए गुलाब का फूल एक दूसरे को देते हैं। वैलेंटाइन डे के नजदीक आते ही हर तरफ गुलाब की महक छा जाती है। हर रंग का गुलाब हर अलग बात को जाहिर करता है। गुलाब की महक न केवल उनके चाहने वालों तक पहुंचाती है, बल्कि अपने दिल की बात भी कम शब्दों में कह देती है। हर रंग का गुलाब अपनी बात को जाहिर करता है अपने रंग से। आज हम आपको बताएंगे कि valentine week के पहले दिन आपको कौन से रंग का गुलाब का फूल देना चाहिए, जिससे आपकी बात सही मायने में उस तक पहुंच जाए। अगर आप किसी को गुलाब दे रहे हैं तो आपको ये ज़रूर पता होगा कि चाहिए कि जिसे आप गुलाब दे रहे हैं उसे कौन से रंग का देना चाहिए। काफ़ी लोग रंगों को लेकर गलती कर देते हैं। चलिए बात करते हैं गुलाब के रंगों के बारे में। बात करें सफ़ेद गुलाब की तो सफ़ेद रंग शांति का प्रतीक है, इसलिए सफ़ेद रंग का गुलाब भी शांति का प्रतीक माना जाता है। यानी अगर आप किसी से लड़ाई हुई हो तो आप उसे लड़ाई सुलझाने के लिए सफ़ेद रंग का गुलाब दे सकते हैं और बता सकते हैं कि आप शांतिपूर्वक उस बात को खत्म कर अब नई शुरुआत करना चाहते हैं। वहीं गुलाबी रंग के गुलाब की बात करें तो अपने प्यार का इजहार तो कर ही सकते हैं, लेकिन खास तौर पर आप किसी को धन्यवाद भी कर सकते हैं। अगर आप किसी को धन्यवाद करना चाहते हैं तो गुलाबी गुलाब देकर आपके धन्यवाद पर चार चांद लग जाएंगे। तो वहीं ऑरेंज रंग के गुलाब देने का मतलब है कि आप अपनी फीलिंग्स बयां करना चाहते हैं। नारंगी रंग के गुलाब का मतलब उत्साह और जुनून का प्रतीक भी होता है। वहीं अगर आप पीला गुलाब दे रहे हैं तो पीले रंग का गुलाब देने का मतलब है कि आप उस व्यक्ति की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहते हैं। साथ ही पीला रंग खुशी का भी प्रतीक है। अपने दोस्तों को पीले रंग का गुलाब दे सकते हैं। लाल रंग इमोशन और प्यार का रंग माना जाता है। लाल गुलाब देने का मतलब होता है अपने प्यार का इजहार करना। अगर आप किसी से बेहद प्यार करते हैं तो आप उन्हें लाल गुलाब दे सकते हैं। लाल गुलाब प्यार और रोमांस का प्रतीक है। यही वजह है कि लाल गुलाब को प्यार की फीलिंग्स बयां करने का परफेक्ट जरिया माना जाता है। तो आप भी इस valentine week में rose day के दिन अपने किसी प्रिय को या अपने किसी दोस्त को अपनी इच्छा अनुसार किसी भी रंग का गुलाब देकर अपनी फीलिंग्स बयां कर सकते हैं और उसे मनचाहा गुलाब दे सकते हैं। तो आज की इस खास पेशकश में इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए JJN News के साथ। धन्यवाद।